तिर्फ 30 सेकेंड में आप अपने फोटो का बैक्ग्राउंड चेंज कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल से, आप चाहते हैं कि आपका जो फोटो है उसका बैक्ग्राउंड चेंज करें या फिर बैक्ग्राउंड को रिमूव करें, या किसी भी तरह का आकरसक बैक्राउंड सर्च कर लेना है वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है तो वहांस भी क्लिक करके आप इसी वेबसाइट पर जा सकते हैं अब आप अपने गैलरी में से किसी भी फोटो को सेलेक्ट कर लीजिए फोटो सेलेक्ट करने के बाद जो है दोस्तों यहाँ आप से डन करना है जो है यहाँ पर डन कर देना है डन करने के बाद जो है यह थोरा दर लोडिंग लेगा लोडिंग लेने के बाद आपका फोटो का जो preview है वो दिखा देगा पहले तो इस तरह से जो है background को ये remove कर दिया है अब background remove होने के बाज़ो है अब background को change कैसे करेंगे कुछ दूसरा background अगर लगाना है तो वो कैसे लगाएंगे यहाँ पर edit का जो option दिख रहा है उस option पर आपको click करना है एक बार यहाँ से बहुत सारा background इसमें दिया हुगा किसी भी background पर click करके हम लगा सकते है जैसे हम example के लिए Q background पर klik करेंगे और देख़िए इस तरह से आपका background जो है लग गया है अब दूसरे पर click करके देखते हैं दूसरा भी लग गया है इस तरह से आप किसी भी परकार का background जो है आप इसमें लगा सकते हैं एक सी एक आकरसक background आपको इसमें मिल जाएगा इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि background में सिर्फ color लगा है तो आप color बाले option पर click करके आप जो color लेना है वो color पर click करके ओके करेंगे और वो color background में लग जाएगा अब इस photo को download करने के लिए दोस्तों क्या करना होगा download करने के लिए हमें यहाँ पर जो download का icon दिया हुआ है यहाँ पर हमें simple click करना है अगला option जो आगा यहाँ तो download image वाले option पर click करके आप simple download कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरह से जो है मेरा download हो चुका है अब हम open करके इसको देखेंगे कि photo मेरा किस तरह का आया है तो दोस्तों इस तरह से जो है आप भी अपने photo का background चेंज कर सकते हैं mobile से तो इस वीडियो से आपको अगर थोड़ी भी सीख मिली है तो प्लीज वीडियो का like कर दीजिए और चैनल पर नए आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन जरूर दबा दे